Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों, आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 28 January 2022 से related most important current affairs. तो लेक्चर को आप ध्यान से सुनते जाइएगा। अंत में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जब आप आंसर देते हैं कमेंट बॉक्स में तो इससे आपका मेमोरी पावर और कॉन्फिडेंस ये दोनों बिल्डअप होते हैं। तो आप आंसर जरूर दीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो ध्यान से सुनते जाइएगा। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में 180 देशों में पचासीवां स्थान किस देश को मिला है? तो इसका आंसर है भारत। यानी दोस्तों भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक या भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में पचासीवां स्थान किस देश को मिला है? इंडिया को मिला है। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। आने वाले हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत की रैंक क्या है, तो आंसर हो जाएगा इसका पचासी। दोस्तों इसमें कुल कितने देश शामिल हुए थे? 180 देश शामिल हुए थे। किसने जारी किया है इस इंडेक्स को? तो ध्यान से सुनिएगा, इस कंपनी का नाम, इसका नाम है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इंडेक्स। ठीक है, तो जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है इसके द्वारा जारी किया जाता है हर साल भ्रष्टाचार पर एक इंडेक्स। इसमें भारत 2021 में किस स्थान पर है? याद रखिएगा पचासीवें स्थान पर है। और इसको कुल अंक कितने मिले हैं? 40 अंक मिले हैं। दोस्तों 100 नंबर का स्कोर होता है, यानी हाईएस्ट अंक 100 होते हैं और मिनिमम, मिनिमम होते हैं शून्य। तो भारत को कितने अंक मिले हैं? 40 अंक मिले हैं। ठीक है, पिछले साल यानी 2020 की बात करें तो 2020 में भारत को 40 अंक मिले थे, लेकिन उसकी रैंक कितनी थी? छियासी थी। ध्यान से सुनते जाइएगा दोस्तों, 2020 में रैंक क्या थी भारत की? छियासी। और 2021 में रैंक क्या है? 2021 में रैंक है दोस्तों पचासी। ठीक है, यानी एक पायदान का लाभ हुआ है किसे? भारत को। पिछले छह सालों की बात करें तो भारत नौ पायदान नीचे आया है, क्योंकि 2015 में इसकी रैंकिंग 38 नंबरों के साथ छिहत्तरवें स्थान पर थी। ठीक है, भारत के पड़ोसी देशों की भी बात कर लेते हैं तो भारत के पड़ोसी देशों में भूटान आता है। भूटान की रैंकिंग सबसे अच्छी है। दोस्तों भारत के पड़ोसी देशों में सबसे अच्छी रैंक है किसकी? भूटान की। और उसके कुल नंबर हैं 25, यानी वो सॉरी पच्चीसवें नंबर पर है। ठीक है, यानी उसका क्रम कितने नंबर पर है? पच्चीसवें नंबर पर है। चाइना की बात करें तो वो छियासठवें स्थान पर है। और सबसे खराब हालत है पाकिस्तान की। किसकी दोस्तों? पाकिस्तान की। वो 140वें स्थान पर है। और भारत का ही एक पड़ोसी देश है जिसका नाम है म्यांमार, वो भी 140वें स्थान पर है। श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका 102वें स्थान पर, नेपाल 117वां स्थान है इसका, और बांग्लादेश एक सौ सैंतालीसवें स्थान पर हैं। यानी दोस्तों बांग्लादेश की भी हालत सबसे बुरी है भारत के पड़ोसी देशों में। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अमेरिका जो अपने आप को सुपर पावर कहता है तो वो टॉप फाइव देशों से बहुत दूर है और वो सत्ताईसवें नंबर पर है, यानी भूटान से भी हालत खराब है किसकी? अमेरिका की। दोस्तों रूस की बात करें तो वो 136वें नंबर पर है और ब्रिटेन ग्यारहवें नंबर पर है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट करते जाइएगा कि कौन किस अंक पर है। दोस्तों अब हम बात करते हैं ग्राफिक्स के जरिए कि कौन-कौन से देश किस पोजीशन पर हैं। अगर हम बात करें दोस्तों डेनमार्क की, तो इसकी रैंकिंग है पहले नंबर पर, ठीक है। और दोस्तों याद रखना है आपको कि पहले नंबर पर कुल तीन देश हैं। कौन-कौन से? डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड। यानी इन तीनों को मिलाकर के एक ही रैंक दी गई है। यानी फर्स्ट पोजीशन पर तीन देश है, डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड। इनको 100 में अट्ठासी अट्ठासी नंबर मिले हैं। दोस्तों फिर उसके बाद आता है नॉर्वे, ठीक है, इसको पचासी नंबर। फिर आता है सिंगापुर और फिर आता है दोस्तों उसके बाद स्वीडन, ठीक है। तो दोस्तों जो स्वीडन, नॉर्वे और सिंगापुर हैं, इन तीनों देशों को पचासी पचासी नंबर मिले हैं, ठीक है। और डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड को अट्ठासी अट्ठासी नंबर मिले हैं, ठीक है। तो ये बराबरी पर हैं ये देश, तो इनको आप जरूर नोट करिएगा। अब हम देखते हैं दोस्तों कि किन देशों के हालात बहुत खराब हैं। तो हम देखते हैं कि किन देशों में सबसे अधिक करप्शन है। तो अफगानिस्तान की बात करें तो इसकी रैंक है एक सौ चौहत्तरवीं, नॉर्थ कोरिया की रैंक है एक सौ पचहत्तरवीं और यमन की रैंक है दोस्तों एक सौ छिहत्तरवीं, वेनेजुएला इसकी रैंक है एक सौ सतहत्तरवीं, सोमालिया की बात करें तो यहाँ की रैंक है एक सौ अठहत्तरवीं और सीरिया एक सौ उनासीवीं और साउथ सूडान की बात करें तो दोस्तों सबसे करप्ट देश जो है वो है साउथ सूडान, जिसकी रैंक है 180, यानी 180 देशों में सबसे लास्ट पोजीशन किस देश की है? साउथ सूडान की है। ठीक है दोस्तों, तो इन सभी पॉइंटों को आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व बैंक ने किस राज्य के लिए लगभग 1000 करोड़ रुपए के कर्ज को मंजूरी प्रदान की है? तो इसका आंसर है पश्चिम बंगाल। दोस्तों पश्चिम बंगाल के लिए विश्व बैंक ने 1000 करोड़ रुपए का कर्ज दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं कि ये कर्ज कहां पर लगाया जाएगा। तो दोस्तों विश्व बैंक ने गरीब और कमजोर समूहों तक सामाजिक सुरक्षा सेवाएं पहुंचाने में मदद करने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार को 1000 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान किया है। यानी दोस्तों जो पश्चिम बंगाल में यानी वेस्ट बंगाल में जो भी योजनाएं चल रही हैं गरीबों के कल्याण के लिए, उनके लिए सहायता की है किसने? वर्ल्ड बैंक ने। ठीक है दोस्तों, बात आई है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के बारे में पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, ध्यान से सुनते जाइएगा। पश्चिम बंगाल की जो कैपिटल है वो क्या है? कोलकाता है। ठीक है, चीफ मिनिस्टर कौन है? हम सभी लोग जानते हैं, चीफ मिनिस्टर हैं ममता दीदी यानी ममता बनर्जी। दोस्तों राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़ हैं। कौन है? जगदीप धनखड़। यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? दो सौ चौरानवे। कितनी है दोस्तों? दो सौ लोकसभा सीटों की संख्या की बात करें तो बयालीस हैं और राज्यसभा के सीटों की संख्या की बात करें तो सोलह है। ठीक है, चलिए दोस्तों अब कुछ आपके लिए इन्फॉर्मेशन है, ध्यान से सुनते जाइएगा। अनअकैडमी पर आप राजा गुप्ता को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी। इसके अलावा आपको उनकी लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। अगर आप अनअकैडमी को ज्वाइन करते हैं तो वहां पर आपको रिकॉर्डेड सेशन मिल जाएंगे, लाइव सेशन मिल जाएंगे और वहां पर आप डाउट क्लियर भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा आपको जो टॉप एजुकेटर हैं उनसे मार्गदर्शन प्राप्त हो सकता है, उनसे आप एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं अनअकैडमी पर। तो जरूर ज्वाइन करें अनअकैडमी को और राजा गुप्ता को फॉलो कर लें। दोस्तों जनवरी 2022 में कुछ बैच स्टार्ट हुए हैं, अगर आप उनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको एक कोड यूज करना है और कोड है हमारा राजा नंबर वन। क्या है दोस्तों? राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको इन बैच को खरीदने में छूट मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप कोई भी फ्री क्लास भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारा कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। चलिए दोस्तों अपने Current Affairs की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की तरफ से जारी ताज़ा टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन सी महिला क्रिकेटर पहले स्थान पर पहुंच गई हैं? यानी दोस्तों आईसीसी ने अभी टी ट्वेंटी की रैंकिंग जारी की है और इसमें पहले स्थान पर कौन पहुंची हैं? तो इसका आंसर होगा शेफाली वर्मा। दोस्तों शेफाली वर्मा टी ट्वेंटी की रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंच गई हैं। तो दोस्तों शेफाली वर्मा के पास 726 अंक हैं और, और वो मोनी से दो अंक आगे हैं, यानी जो ऑस्ट्रेलिया की एक बल्लेबाज हैं जिनका नाम है मोनी, तो उनसे दो अंक आगे हैं। ठीक है दोस्तों, शेफाली वर्मा की ओपनिंग जोड़ीदार हैं स्मृति मंधाना, तो उन्हें एक अंक का नुकसान हुआ है और मंधाना महिला बल्लेबाजों की टी ट्वेंटी रैंकिंग में चौथे स्थान पर आ चुकी हैं। पहले स्थान पर कौन है दोस्तों? शेफाली वर्मा। ठीक है, आप केवल इतना याद रखिएगा कि जो टी ट्वेंटी की रैंकिंग है उसमें पहले स्थान पर कौन, कौन पहुंची है? शेफाली वर्मा। ठीक है दोस्तों, शेफाली वर्मा के नाम सबसे कम उम्र में अर्धशतक यानी 50 लगाने का रिकॉर्ड है। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने नए जिलों के गठन को मंजूरी दे दी है? दोस्तों बहुत ही बड़ा उलटफेर हुआ है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। तो आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में तेरह नए जिलों को बनाने की मंजूरी दे दी है। कितने नए जिले दोस्तों? तेरह नए जिले बनाने की मंजूरी दी है, जो कि अपने आप में एक हिस्ट्री क्रिएट होगी कि इतने ज़्यादा जिले एक साथ बन रहे हैं। दोस्तों आंध्र प्रदेश सरकार ने मौजूदा तेरह जिलों में तेरह नए जिले बनाने के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। यानी दोस्तों अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो प्रेजेंट में कुल तेरह जिले हैं और दोस्तों अगर तेरह जिले और बनते हैं तो कुल मिलाकर के आंध्र प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी? 26, यानी 26 डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे कहां पर? आंध्र प्रदेश में। ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा। आंध्र प्रदेश की बात आई है तो आंध्र प्रदेश के बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। दोस्तों जगन मोहन रेड्डी की बात करें तो इन्होंने आंध्र प्रदेश का कायाकल्प कर दिया है और बहुत नए नए स्टेप ले रहे हैं। कौन? जगन मोहन रेड्डी। राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। याद रखिएगा कि जो आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। लोकसभा सीटें कितनी हैं दोस्तों? 25 हैं। राज्यसभा सीटों की बात करें तो कितनी हैं? 12 हैं। इसके पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? तो उड़ीसा, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु इसके पड़ोसी राज्य हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक Studykar को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लें, बेल आइकॉन जरूर दबा लें। दोस्तों बार-बार कह रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपको बेल आइकॉन दबाने का फायदा ये होगा कि आप जो भी नोटिफिकेशन होगा वो सबसे पहले प्राप्त कर सकेंगे। चलिए दोस्तों अब हम Studykar नॉलेज को डिस्कस करते हैं, जिसमें हम जीके जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, यूएई में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यूएई में भारत के राजदूत कौन नियुक्त किए गए हैं हाल ही में? संजय सुधीर। अगला प्रश्न है, तमिलनाडु का स्थापना दिवस 1 नवंबर की बजाय कब मनाने की घोषणा की गई है? तो 18 जुलाई को। यानी तमिलनाडु का जो स्थापना दिवस है वो अभी तक 1 नवंबर को मनाया जाता था, लेकिन एम के स्टालिन की सरकार है वहां पर, तो उन्होंने ये फैसला लिया है कि अब 18 जुलाई को मनाया जाएगा तमिलनाडु का स्थापना दिवस। अगला क्वेश्चन है, असगर अफगान किस खेल से रिलेटेड हैं? तो आंसर है क्रिकेट से। दोस्तों असगर अफगान अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं और उन्होंने अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की भी घोषणा की है। दोस्तों कौन सा शब्द ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का साल 2021 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है? तो आंसर है इसका वैक्स, यानी वैक्स शब्द को Oxford English dictionary of the year चुना गया है 2021 का। ठीक है, ये जरूर आप नोट कर लीजिएगा, आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, किस शहर में भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन समुद्रयान लॉन्च किया गया है? तो आंसर है इसका चेन्नई। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच राजनयिक संबंधों की स्थापना के 30 साल पूरे हो गए हैं? तो आंसर है इसका इजराइल। यानी दोस्तों जो भारत और इजराइल है इसके बीच राजनयिक संबंधों के कितने साल पूरे हो गए हैं? 30 साल पूरे हो गए हैं। ठीक है दोस्तों, बात आई है इजराइल की, तो इजराइल के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। इजराइल की बात करें तो यह भूमध्य सागर पर स्थित एक मध्य पूर्वी देश है। ठीक है, इसकी राजधानी दोस्तों जेरूसलम है। आपको इसकी राजधानी तेल अवीव भी मिलेगी, तो याद रखिएगा इसकी राजधानी जेरूसलम भी हो सकती है, तेल अवीव भी हो सकती है, क्योंकि इस पर बहुत ज्यादा विवाद है।
दोस्तों, अगर हम बात करें मुद्रा की इजराइल की, तो वो है इजरायली सैकेल। वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? तो उनका नाम है इसहॉक हरजोक। इसहॉक हरजोक इजराइल के वर्तमान प्रेसिडेंट हैं। ठीक है दोस्तों, इजराइल की सरकार संसदीय लोकतंत्र पर आधारित है, यानी जिस प्रकार की व्यवस्था इंडिया में है उसी प्रकार की व्यवस्था कहाँ पर है? इजराइल में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, खेलों में उत्कृष्टता के लिए नीरज चोपड़ा का कौन सा, नीरज चोपड़ा को कौन सा पुरस्कार दिया गया है? दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, आंसर होगा इसका परम विशिष्ट सेवा मेडल। लेकिन एक पॉइंट और याद रखना है, नीरज चोपड़ा को पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है। किस पुरस्कार से? पद्मश्री से। ठीक है, और परम विशिष्ट सेवा मेडल भी दिया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि नीरज चोपड़ा को किस पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो आप बताएंगे पद्मश्री। और अगर आपसे पूछा जाए खेलों में उत्कृष्टता के लिए नीरज चोपड़ा को कौन सा पुरस्कार मिला है, तो वो मिला है परम विशिष्ट सेवा मेडल। दोस्तों नीरज चोपड़ा को तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, उन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में, जो कि 21 में हुआ था, उन्होंने जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल दोस्तों? गोल्ड मेडल जीता है और अब ये गोल्डन बॉय के नाम से भी जाने जाते हैं। दोस्तों नीरज चोपड़ा भारतीय सेना में चार राजपुताना राइफल्स के सूबेदार हैं। उन्होंने खेलों में उत्कृष्टता के लिए 2020 में परम विशिष्ट सेवा मेडल प्राप्त किया है। दोस्तों नीरज चोपड़ा को 2018 में भारत सरकार के द्वारा अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया है। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट आप नोट करते जाइएगा। इसके अलावा नीरज चोपड़ा को 2021 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। तो ये पॉइंट सब आप नोट करते जाइएगा। अगला प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा, किस देश ने हाल ही में ऑनलाइन सेफ्टी बिल लागू किया है? तो ऑनलाइन सेफ्टी बिल किस देश ने लागू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है दोस्तों, तो ऑस्ट्रेलिया ने हाल ही में ऑनलाइन सेफ्टी बिल लागू किया है। तो ये ऑनलाइन सेफ्टी बिल है क्या, थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं। जैसे दोस्तों ऑनलाइन किसी ने धमकाने का कार्य किया किसी को भी ऑस्ट्रेलिया में, तो उसकी रिपोर्ट की जा सकती है। ठीक है दोस्तों, और इसकी रिपोर्ट किसको की जा सकती है? ई सेफ्टी कमिश्नर को। ठीक है, ई सेफ्टी कमिश्नर को ये रिपोर्ट की जा सकती है, जो कि वर्तमान में कौन है? जूली इनमैन ग्रांट। ठीक है, जूली इनमैन ग्रांट हैं, तो उन्हें ये शिकायत की जा सकती है। यानी किसी भी प्रकार की अगर ऑनलाइन पर धमकी आती है तो उसके लिए आप ऑस्ट्रेलिया में ऑनलाइन सेफ्टी बिल के तहत ई सेफ्टी कमिश्नर को आप शिकायत कर सकते हैं। बात आई है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो है कैनबरा, राष्ट्रपति हैं स्कॉट मॉरिसन, मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर।
चलिए दोस्तों, ये थे आज के Current Affairs. अब हम वो क्वेश्चन देखते हैं जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है दोस्तों, आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पश्चिम बंगाल के गवर्नर कौन है? तो ये भी आप आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में। तीसरा क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, शेफाली वर्मा का संबंध किस खेल से है? तो इसका जवाब भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल के जो सही आंसर दिए हैं वो दिए हैं रूपाली ठाकुर और महेंद्र सिंह ने। तो दोस्तों आप भी आंसर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आपने अभी तक Studykar को खबरी ऐप पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लें दोस्तों, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है, आप मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Audio Course फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको केवल इतना काम करना है, एक कोड यूज करना है। कोड है हमारा STUDYKAR01। दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक शेयर जरूर करना है। इसके अलावा हमारे जितने भी social media प्लेटफॉर्म हैं जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इन सभी पर भी आप हमें फॉलो कर लें। समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।